आज से ठीक चार दिन बाद हमें देखने को मिलेगा pro kabaddi season 10 का पहला मुकाबला, जो यहाँ पे खेला जाएगा Gujarat Giants बनाम Telugu Titans के बीच में। एक तरफ रहेगी फजल अत्राचली की आर्मी एंड दूसरी तरफ रहेगी पवन सहरावत की यंग आर्मी। दोनों ही टीम्स की जब भिड़ंत होगी तो दोनों ही टीम्स कौन से खिलाड़ियों को सबसे पहले उतारने वाली है, इस वीडियो में हम दोनों ही टीम्स के Starting 7 एंड साथ ही साथ Substitute Players के बारे में बात करने वाले। मेनली Substitute Players कौन होने वाले एंड क्या है मैच की इंफॉर्मेशन, सब कुछ आपको इस वीडियो में जानने को मिल जाएगा, तो वीडियो के एंड तक बने रहिए। शुरुआत करते हैं मैच की इंफॉर्मेशन के साथ। तो आपको पता ही है कि सीजन 10 का पहला मुकाबला है जो यहाँ पे Gujarat Giants versus Telugu Titans के बीच में खेला जाएगा। 2 दिसंबर से pro kabaddi का 10वां सीजन स्टार्ट हो रहा है एंड ये जो मैच है वो यहाँ पे 8 बजे से शुरू हो जाएगा एंड Ahmedabad लेग से स्टार्ट होने वाला है pro kabaddi का 10वां सीजन। तो the arena by Transstadia Ahmedabad के वेन्यू में ही ये मुकाबले खेले जाएंगे। एक हफ्ते तक मैचेस हो गए Ahmedabad में। शुरुआत करते हैं होम टीम Gujarat Giants के साथ। Gujarat Giants के पहले मैच के लिए Starting 7 की बात की जाए तो सेंटर पे हमें राकेश सुंगरोया देखने को मिल जाएंगे जो लीडिंग रेडर रहने वाले एंड इनका साथ देते हुए हमें राइट इन पे देखने को मिल जाएंगे Rohit Gulia and left in पे देखने को मिल जाएंगे प्रतीक दहिया। ये यहाँ पे Gujarat Giants का रेडिंग लाइनअप रहने वाला है, जहां पे राकेश एंड प्रतीक का रेडिंग डुओ एंड इनका साथ देते हुए रोहित गुलिया देखने को मिल जाएंगे जो एक बेहतर ऑलराउंडर है। डिफेंस की तरफ नजर डाले तो हमें राइट कवर पे देखने को मिल जाएंगे सौरभ गुलिया, जिनका काफी अच्छा सीजन गया था एंड लेफ्ट कवर पे इनका साथ देते हुए देखने को मिल जाएंगे अरकम शेख, जो यहाँ पे ऑलराउंडर है। तो कवर डुओ भी काफी स्ट्रांग है सौरभ गुलिया एंड अरकम शेख का। एंड कॉर्नर की बात की जाए तो राइट कॉर्नर पे हमें सोमवीर गुलिया देखने को मिल जाएंगे एंड लेफ्ट कॉर्नर पे देखने को मिल जाएंगे फजल अत्राचली, जो टीम के कप्तान है। पिछले सीजन के पुनेरी पलटन के दोनों ही कॉर्नर डिफेंडर्स इस बार Gujarat Giants के कॉर्नर डिफेंडर्स रहने वाले हैं एंड इस तरीके से Gujarat Giants का Starting 7 Telugu Titans के मैच के अगेंस्ट देखने को मिल जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट Substitute Players की बात की जाए तो ये 7 प्लेयर्स सब्स्टिट्यूट के लिस्ट में देखने को मिल जाएंगे। मेरे हिसाब से ये प्लेयर्स हो गए जो यहाँ पे मोहम्मद इस्माइल, नबी बख्श से जो ऑलराउंडर है, जीबी मोरे, सोनू जागलान दोनों ही रेडर्स है, रवि कुमार जो राइट कवर के डिफेंडर है, सौरभ गुलिया के बैकअप के तौर पे रखा जाएगा। अगर सौरभ गुलिया नहीं चल पाए तो इनकी जगह पे ये आ सकते हैं। Then यहाँ पे Substitute Players के आगे बात की जाए तो यहाँ पे नंबर 5 पे बालाजी डी जो लेफ्ट कवर के डिफेंडर है as a backup of Arkam Sheikh. देखा जाए तो बालाजी डी भी एक अच्छे एक्सपीरियंस डिफेंडर है। नंबर 6 पे जितेंद्र यादव जो लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर है एंड नंबर 7 पे विकास जागलान जो ऑलराउंडर है। तो ये ओवरऑल Gujarat Giants की Starting 7 एंड साथ ही साथ Substitute Players रहने वाले हैं। अब इससे पहले Telugu Titans की Starting 7 जाने मैं आपको बता दूं, pro kabaddi अब सिर्फ 4 दिन दूर है हम सभी से एंड कुछ लाइव स्ट्रीमिंग के अपडेट्स हो गए एंड कुछ प्रेस कॉन्फ्रेंस एंड जो भी pro kabaddi के अपडेट्स होते हैं वो मैं आपको Telegram पे सबसे पहले शेयर कर रहा हूँ। हमारा Telegram पे भी ऑफिशियल चैनल है Sports Universe करके, अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट जाके ज्वाइन कर लो। बहुत सारे कंटेंट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा जब pro kabaddi स्टार्ट होगा। तो जिन्होंने भी ज्वाइन कर लिया है thank you so much, जिन्होंने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, नहीं तो Telegram पे जाके आप at the rate sports univ seven search करके ज्वाइन कर सकते हो। एक्सक्लूसिव अपडेट्स सब कुछ आपको Telegram पे शेयर करने वाला हो। अब यहाँ पे तेलुगु टाइटंस की बात करते हैं तो यहाँ पे तेलुगु टाइटंस के Starting 7 में सेंटर पे देखने को मिल जाएगी कप्तान पवन सहरावत एंड इनका साथ देते हुए हमें राइट इन पे देखने को मिल जाएंगे रजनीश दलाल एंड लेफ्ट इन पे देखने को मिल जाएंगे प्रफुल्ल जवारे। ये यहाँ पे तेलुगु टाइटंस का रेडिंग लाइनअप होने वाला है, जहां पे पवन एंड रजनीश का डुओ बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है एंड प्रफुल्ल इनका साथ देते हुए देखने को मिल जाएंगे। डिफेंस की बात की जाए तो राइट कवर पे हमें ओमकार मोरे देखने को मिल जाएंगे एंड लेफ्ट कवर पे हमें परवेश भैंसवाल देखने को मिल जाएंगे। ओमकार एंड परवेश का जो कवर डुओ है वो कैसा परफॉर्मेंस दिखाता है मुझे नहीं पता है। जहां पे परवेश की बात की जाए तो बहुत ही एक्सपीरियंस डिफेंडर है, पिछले दो सीजन से काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं, लेकिन ओमकार मोरे का नहीं पता कि कैसा परफॉर्मेंस pro kabaddi के लेवल में दिखा पाते, लेकिन बड़े बड़े नाम है तेलुगु टाइटंस के टीम में तो अच्छा परफॉर्मेंस दिखाने की उम्मीद है। कॉर्नर डिफेंडर्स की बात की जाए तो राइट कॉर्नर पे हमें शंकर गदाई देखने को मिल जाएंगे एंड वहीं पे लेफ्ट कॉर्नर पे हमें अंकित जागलान देखने को मिल जाएंगे। तो बिल्कुल नया नाम देखने को मिल रहा है दोनों ही कॉर्नर पोजीशन के डिफेंडर्स की, जहां पे शंकर गदाई पिछला सीजन डिसेंट सा परफॉर्मेंस दिखाए थे, अंकित जागलान अच्छा नहीं खेल रहे, तो उम्मीद यही करते हैं कि दोनों ही अच्छा परफॉर्मेंस दिखाए। तो इस हिसाब से तेलुगु टाइटंस की Starting 7 Gujarat Giants के अगेंस्ट देखने को मिल जाएगा। Substitute Players की बात की जाए तो Substitute Players में हमें नंबर एक पे विनय रेदू देखने को मिल जाएंगे जो कि रेडर है, ओमकार पाटिल जो यहाँ पे रेडर है, रोबिन चौधरी वो भी यहाँ पे रेडर है, संजीवी एस यहाँ पे नंबर पाँच पे, नंबर चार पे है जो कि ऑलराउंडर है। Then यहाँ पे मिलाद जब्बारी राइट कवर के डिफेंडर, ओमकार मोरे के बैकअप एंड दूसरे यहाँ पे हामिद नादिर भी देखने को मिल जाएंगे एंड लास्ट पे गौरव दहिया जो लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर है। तो इस हिसाब से तेलुगु टाइटंस का Substitute Players का लिस्ट हमें देखने को मिल सकता है पहले मैच के लिए। तो आपको क्या लगता है दोनों ही टीम्स के क्या Starting 7 रहने वाली है एंड आपको अभी फिलहाल कौन सी टीम की Starting 7 ज्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रही है, आप कमेंट करके जरूर बताएगा। इस मैच का डिटेल प्रीव्यू आपको एक दिसंबर को देखने को मिल जाएगा, जहां पे उस वीडियो में हम दोनों ही टीम्स को डिटेल में प्रीव्यू करेंगे, मेरी क्या प्रेडिक्शन रहने वाली है एंड बहुत कुछ आपको उस वीडियो में देखने को मिल जाएगा। इस वीडियो में हमने दोनों टीम्स के सिर्फ Starting 7 कवर किया है एंड टीम के जो अपडेट्स आते हैं वो आपको इस वीडियो में बता देने वाला हूँ। एंड अभी फिलहाल के लिए सभी टीम्स के पहले मैच के क्या Starting 7 रहने वाली है, अगर आपको सभी टीम्स के बारे में जानना है तो उस पर भी वीडियो आपको देखने को मिल जाएगा। लेफ्ट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो एंड राइट साइड पे हमने सभी टीम्स के कवर डुओ के बारे में बात किया है, किस तरीके से बात किया, Ranking के थ्रू बात किया, तो वो वाला वीडियो भी आप चेकआउट कर सकते हो, राइट साइड पे देखने को मिल जाएगा। तब तक मैं मिलता हूं ऐसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.